आज हम देखेंगे Guided Lo gyदे Combine लास लेक्चर में हमने fare करी था लूफ्टयर् controlling मदब से हमने यह कट किया था अब हम देखने घ्रिक किया ऎस लुफ्टयर्ट у क्ट को डिली इक रेट किजिए वीकर करद लूफ्ट करक्ट Elit हो गया है यह चारो प्लेन नहीं हम해 हिध कर नहीं है। तो चारो प्लेयन सिलेक्ट कीजिये राइड किलिक इस है चारो प्लेयन ही हो गई है आब हम Сलेक्ट करते हैं फृन्ट प्लेयम सकेच सिलेक नॉर्मल अब यह चारो सरकल जो है सिलेकं कीजिये shift की दबाईए और चारो circle select हो जाएंगे sketch में जाके convert entities पे select कीजिए यह चारो convert हो गए अब यह चारो line यह select करके center line बनाईए इन्हें यह select कीजिए for construction ok अब यह चारो line यह center line हो गई है हमें guided, lifted, cut show करना है तो हम इसके लिए path line define करेंगे कि वो cutting की line से जाए इसके लिए normal spline select कीजिए अब हम path define करेंगे इस point से exit जाएंगे तो यह हमने एक path बनाया है अब हम देखते हैं इसका इस्तिमाल करते हुए कैसे guided cut, lifted cut इस्तिमाल करते हैं अब हम exit से sketch exit जाएंगे अब इसके बाद हम feature में जाके lofted cut select करेंगे profile में हम अपनी profile select करेंगे सारी circle select कीजिए यह हमने सारे circle select कीजिए कर लिए अब यहां हमारी जो line है जो हमने spline खीचा था वो अभी भी दिखाई दे रहा है अब हम यहां आजाए guided curves guided curves मतलब वो path define करेगा तो जैसे ही हम इस line को select करते हैं कुछ गढ़ पढ़ है इसको edit कीजिए और इसे थोड़ा सा उपर लिजिए यह प्रॉपर डिफाइन नहीं है ओके अब exit जाएए अब फिर से lofted cut select कीजिए सारे circle select कीजिए आप इसके बाद हमें path देना है तो इसके लिए curve में हम चूज करेंगे यह देखिए जैसे ही हमने वो path defined किया हमारी shape ने बिल्कुल उसी तरह shape ले लिया है हमारे profile ने यह देखिए select कीजिए ok यह हमारा lofted cut तया guided lofted cut उमीद करते हैं यह वीडियो आपको पसंद आया होगा इसे like करना और share करना ना बुलिए धन्यवाद धन्यवा-ब। धन्यवाद घचैन दो यह देखिए अफंद का यह दो अज़ आपको इसे हमारा भीज़ जये बिल्वाद